छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के तीन दिन का एक महाधिवेशन हुआ। इस पचासीवें महाधिवेशन से 2024 की तस्वीर निकलकर सामने आती दिख रही है। एक तस्वीर में सोनिया गांधी बैक सीट लेती दिखाई दे रही हैं। देखिए, ये भी रहा है कि कांग्रेस खुद को अपोजिशन की लीडरशिप का चेहरा मान के चल रही है। ऐसा इसलिए है क्योंकि पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे ने गठबंधन को लेकर बहुत अहम बातें कही हैं। वहीं राहुल गांधी ने जो स्पीच दी उससे भी काफी कुछ साफ हो गया कि 2024 के आम चुनाव में कांग्रेस के जो मुद्दे हैं वो क्या-क्या हो सकते हैं। इस स्टोरी में बात करेंगे इस पर कि आखिर इस महाधिवेशन से 2024 की किस तरीके की तस्वीर निकलकर सामने आ रही है। लेकिन सबसे पहले ऐसे ही स्टोरीज के लिए आप Uncut को फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टा पर फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस कार्यक्रम के दूसरे दिन सोनिया गांधी ने एक अहम बयान दिया। उन्होंने कहा कि उनके लिए बहुत सुखद है कि उनकी पारी का अंत जो है वो भारत जोड़ो यात्रा के साथ हो रहा है। उनके मुताबिक उनकी पारी का अंत एक ऐसी यात्रा के दौरान हो रहा है जिसको वो एक टर्निंग पॉइंट मानती हैं। उनकी ये बात सुनकर इसकी चर्चा होने लगी कि सोनिया गांधी कहीं रिटायर तो नहीं होने जा रही। जाहिर सी बात है कि जब कांग्रेस के लॉन्गेस्ट सर्विंग प्रेसिडेंट पारी के समाप्त होने की बात करेंगी तब Retirement को लेकर तमाम तरीके की चर्चाएं होंगी। सोनिया गांधी को लेकर आपको ये जरूर पता होगा कि राजीव गांधी की हत्या के बाद लंबे समय तक वो राजनीति में नहीं आना चाहती थी। हालांकि अंततः उन्हें उन्नीस सौ संतानवे में देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस की कमान सौंप दी गई। इसके बाद 2004 में उन्हीं की लीडरशिप में कांग्रेस वापसी करने में सफल हुई। 2009 में मनमोहन सिंह दोबारा उस यूपीए गठबंधन के पीएम बने जिसकी कमान सोनिया गांधी के हाथों में थी। हालांकि 2014 में उन्हीं की लीडरशिप में पार्टी ने ऐतिहासिक तौर पर बुरा प्रदर्शन किया और 2019 के आम चुनाव में जब कमान राहुल गांधी के हाथों में गई तो लगा था कि कांग्रेस के हालात सुधरेंगे, लेकिन हुआ उल्टा। ऐसे में पिछले पांच आम चुनाव की बात करें तो कांग्रेस का भला बुरा जो भी हुआ है उस पर सोनिया गांधी की अमिट छाप है। अगर वो राजनीति को अलविदा कहती हैं तो देखने लायक होगा कि पार्टी पर गांधी परिवार की पकड़ कैसी रह जाती है, कांग्रेस का फ्यूचर क्या होता है। उनके Retirement के सवाल पर कांग्रेस का कहना है कि सोनिया गांधी पार्टी को गाइड करती रहेंगी और पार्टी पर उनका आशीर्वाद बना रहेगा। वैसे भी अब अध्यक्ष खरगे हैं, ऊपर से भारत जोड़ो यात्रा के बाद इसके सहारे राहुल गांधी ने अपनी इमेज को रिवाइव करने की कोशिश की है। ऐसे में कम से कम नीतीश कुमार को तो इतना पोटेंशियल नजर आता है कि हाल ही में बिहार में एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कहा कि अगर कांग्रेस विपक्ष के गठबंधन के सेंटर में आ जाए, लीडरशिप अपने हाथों में ले ले, तो कुमार को लगता है कि बीजेपी को 2024 में 100 से कम सीटों पर समेटा जा सकता है। लेकिन क्या ऐसा सच में संभव है? इस पर मैंने एक डिटेल स्टोरी की है जिसका लिंक मैं आपको इस स्टोरी के यूट्यूब पोस्ट के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। अब बात करते हैं कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे के गठबंधन वाले बयान की कि उन्होंने क्या कहा है। उनके मुताबिक अगर इस तरीके का गठबंधन हुआ तो वो जिस बीजेपी को जनविरोधी मानते हैं उसे हराना संभव हो पाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि किसी तरीके का थर्ड फ्रंट यानी तीसरा मोर्चा सीधे तौर पर भाजपा को फायदा पहुंचाएगा, ऐसा उनको लगता है। मतलब इस बयान को थोड़ा आसान करें तो खड़गे के मुताबिक तमाम विपक्षी पार्टियों को कांग्रेस के साथ आ जाना चाहिए ताकि एकजुट होकर बीजेपी को हराया जा सके। अगर विपक्षी पार्टियां साथ ना भी आए तो खड़गे के मुताबिक ये पार्टियां कोई और मोर्चा बनाकर मत लड़े, क्योंकि उनको लगता है कि जितने ज्यादा मोर्चे होंगे बीजेपी वाले गठबंधन एनडीए को उतना ज्यादा फायदा होगा। अब बात करते हैं कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और संभवतः अभी पार्टी के सबसे बड़े चेहरे राहुल गांधी की।
राहुल गांधी की स्पीच में भारत जोड़ो से रिलेटेड काफी सारे रेफरेंसेस थे। उन्होंने भारत जोड़ो के अनुभव के सहारे किसानों और युवाओं की बात की। उन्होंने कहा कि इस यात्रा के दौरान उन्हें किसानों और युवाओं ने अपनी परेशानियां बताई। इससे साफ है कि आने वाले चुनाव में कांग्रेस इन दोनों के मुद्दे उठाएगी। किसान तो इस देश में हमेशा से ही परेशान रहे हैं, वहीं बेरोजगारी इस वक्त एक बड़ी समस्या बनी हुई है। वहीं राहुल गांधी ने अडानी का नाम लेते हुए कॉरपोरेट मोनोपोली का भी मुद्दा उठाया। ऐसे में ये वो तमाम बातें हो जाती हैं जो आने वाले चुनाव में कांग्रेस के कैंपेन का अहम हिस्सा हो सकती हैं। हिस्सा वो बातें भी हो सकती हैं जो खरगे के खिलाफ कांग्रेस के अध्यक्ष पद का चुनाव लड़े शशि थरूर ने कही। थरूर का कहना है कि काउ विजिलेंटिज्म यानी गोरक्षा के नाम पर जो हत्याएं हो रही हैं उनके बारे में कांग्रेस को और खुलकर बोलना चाहिए। उन्होंने बुलडोजर कल्चर के खिलाफ भी बोला, इस पर भी हमला किया उन्होंने। इस कार्यक्रम के दूसरे दिन बोलते हुए उन्होंने कहा कि ये मुद्दे जोर शोर से उठाए जाने चाहिए। उनका मानना है कि कांग्रेस को इन मुद्दों पर मुखर होना चाहिए। थरूर ने कहा कि कांग्रेस को एक ऐसे भारत की वकालत करनी चाहिए जो सबका है। जाहिर सी बात है कि बीते सालों में भारतीय राजनीति में धार्मिक मुद्दे हावी रहे हैं। ऐसे में थरूर की स्पीच से ये साफ हो जाता है कि 2024 में कांग्रेस को ये तय करना पड़ेगा इस चुनाव से पहले कि ऐसे मामलों पर पार्टी का स्टैंड क्या है, क्योंकि अगले आम चुनाव में मुश्किल से साल भर का समय बचा है। जैसे जैसे आम चुनाव करीब आता जाएगा हम उससे जुड़ी स्टोरीज, जरूरी स्टोरीज आपके लिए लेकर आते रहेंगे। आप देखते रहिएगा Uncut. मेरा नाम है तरुण।